बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो मई के इस महीने में भी अल्लाह पाक की तरफ़ से बहुत सारे succulents मुझे तोहफ़े में मिल गए। बहुत ही नामुमकिन लगता है कि मई के गर्मी के मौसम में लीव्स के थ्रू propagation हो जाए succulents की। तो बहरहाल मैंने एक प्लांटर से एक जो बहुत ज़्यादा मेच्योर हो गया था एक succulent, उसको मैंने रिपोर्टिंग के लिए एक अलग से कंटेनर में लगाया। तो बेस की लीव्स मुझे मजबूरन हटानी पड़ी, क्योंकि अगर मैं बेस की लीव्स ना हटाती तो जो है पप मेरा जो रोज़ेट था succulent का, वो बहुत ही लेथार्जिक और लेगी हुआ वाला। बहरहाल उसको मैंने रिपोर्ट कर दिया। जो लीव्स थी ये मैंने एक कंटेनर में ही ऐसे छत पर छोड़ दी थी और मैं चली गई थी। बाय चांस ही बारिश हुई और तकरीबन तीन चार बारिशें लगातार रहीं और जो रात का मौसम था वो अच्छा खासा ठंडा हो गया था। जनाब इस वाले कंटेनर से मैंने एक बड़ा पप निकाला था, वो अच्छा खासा लेगी और लिथार्जिक हुआ था, इसलिए मैंने उसको नया कंटेनर दिया और तकरीबन ये छोटे ऑफसेट्स इसके अंदर ही रहने दिए ताकि ये अच्छी सी ग्रोथ कर जाए। बड़े बड़े वाले को जब मैंने निकाला है तो उसकी बेस से मुझे लीव्स जो हैं वो हटानी पड़ी थी ताकि वो बिल्कुल बेस से मट्टी की बेस पे टच होकर जो है गले सड़े ना और मेरे रोज़ेट को ख़राब ना करें। बेस की जो हटी हुई लीव्स थी वो बारिश की वजह से तीन चार रोज़ की माशाल्लाह ठंडक मौसम रही है, सब की सब में बहुत अच्छी सी रोज़ेट्स जो है वो निकल गए। इस किस्म का जो था रोज़ेट जो मैंने रीपॉट के लिए लगाया था तो उसकी बेस से मैंने लीव्स हटाई थी। ये भी अच्छा खासा हेल्दी हुआ था लेकिन उसकी निस्बत कम लगी था, इसलिए मैंने इसको इसी कंटेनर में लगा रहने दिया। तो लीव्स की कंडीशन आप देख सकते हैं कि मई के महीने में बहुत ही नामुमकिन होता है कि मई के महीने में लीव के थ्रू propagation हो जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ये तोहफ़े में अल्लाह पाक की तरफ़ से तमाम के तमाम जो रोज़ेट्स हैं ये मिल गए। तो अब इनको मैं कैसे हैंडल करूँगी, इनके लिए सबसे बेहतरीन हल है, अल्लाह ताला ने ये रोज़ेट्स तो दे दिए मुझे मई के मंथ में, तो मैं अब इनको जनाब propagation करके, जैसे मैं पहले भी succulents की करती हूँ, जो है इनको मट्टी में लगाकर सबके सबको जो है किसी को वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल वे किसी भी वे में लगा सकते हैं। इससे पहले भी मेरी वीडियोस जो हैं वह चैनल पर मौजूद हैं। देखिए ये तो एक तो बहुत ही अच्छी खासी जो है वो मेच्योर हो गई है जो सकु succulent मेरा रोज़ेट जो है। बाल इनको मैं लगा के मट्टी में अच्छे खासे कंटेनर में और मैं इनको शेडी एरिया में रखूँगी और या फिर फ़िल्टर लाइट में। ग्रीन नेट मेरे पास नहीं है, लेकिन मैंने कुछ बेड शीट्स जो हैं वो इकट्ठी करके लगाई हुई हैं ताकि जो बहुत ही डेलीगेटेड से प्लांट हैं वो अच्छे तरीके से सेफ़ रह सकें। उसी एरिया में, दीवार के साए में मैं इन तमाम succulents को propagation के लिए रख दूँगी। और जनाब ये मई के महीने में भी बहुत अच्छी तरीके से propagation इनकी इंशाअल्लाह हो जाएगी, अगर मैंने इनको मुकम्मल तौर पे शेडी एरिया में रखा और ओवर वाटरिंग से बचाया। और ना ही मैं इनको लो वाटरिंग या अंडर वाटरिंग इनको होने दूँगी और इनकी जो सोइल मिक्स है वो बहुत सॉफ्ट सी बनाऊँगी और कोशिश करूँगी जब मैं पानी दूँ डायरेक्ट पाइप से या किसी बड़े बर्तन से ना दूँ, छोटे बर्तन से दूँ, एक ही जगह जहाँ पर रोजेट ना लगा हुआ हो, ताकि जो है ये अपनी अच्छी सी स्पेस मिट्टी के अंदर बना लें और शेडी एरिया इसको अच्छे तरीके से तमाम की तमाम जो रोजेट्स हैं इनको सही छोटे छोटे pups में कन्वर्ट कर दे। ये थी जनाब आज की वीडियो। इसके हवाले से जो भी क्वेश्चन है आप मुझसे कमेंट बॉक्स।